अब देखते हैं हम upper trangular matrix. Upper triangular matrix क्या होता है friends? A square matrix is said to be upper triangular matrix if all element below the leading diagonal are zero. तो फ्रेंड्स ऐसा स्क्वायर मैट्रिक्स, कोई स्क्वायर मैट्रिक्स हो यानी उसमें रो और कॉलम जो होंगे वो सेम होंगे, एम रो तो एम कॉलम या एन रो तो एन कॉलम, चार रो तो चार ही कॉलम होंगे। तो उस कंडीशन में ऐसा मैट्रिक्स तो स्क्वायर मैट्रिक्स कहलाएगा। अब upper trangular matrix क्या होगा, अगर उसमें हम डायगोनल एलिमेंट, डायगोनल मेंबर्स जो होते हैं वो होते हैं जैसे a11, a22, a33 and a44। जैसे इसमें 1 2 3 एंड 9, यानी ये 1, ये 2 एंड ये 3 एंड ये 9, ये एलिमेंट जो है फ्रेंड्स ये डायगोनल एंट्रीज हैं। इसके ऊपर के जो मैट्रिक्स है, अगर इस लाइन को हम बनाएं, ये यहाँ से एक लाइन खींचना चाहें और इस लाइन से ऊपर के जो एलिमेंट है वो अगर हमारे पास नॉन जीरो हैं, सब वो एक या दो जीरो हो सकते हैं फ्रेंड्स, एक या दो जीरो हो सकते हैं, बट उनमें अगर एक भी नॉन जीरो आ जाए तो उस कंडीशन में हम कहेंगे कि जो मैट्रिक्स है वो upper trangular matrix है। बेसिकली हम इसमें जो देखते हैं upper trangular matrix में हमें ऊपर के एलिमेंट्स देखने की जरूरत नहीं होती है, हमें जो डायगोनल एलिमेंट्स है उसके नीचे के एलिमेंट देखने होते हैं। हमें नीचे के एलिमेंट अगर वो सारे जीरो हो, यानी कि नीचे के एलिमेंट सपोज ये जैसे इस डायगोनल एलिमेंट से a11 से नीचे के जो रो है उसमें ये एलिमेंट आ रहे हैं, जैसे 2 2 में आ रहे हैं हमारे पास, 2 2 के नीचे ये आ रहा है हमारे पास 3 2 एंड 3 4, इस तरह से 3 3 के नीचे आ रहा है 3 4। ये एलिमेंट अगर जीरो है तो इस कंडीशन में हम कहेंगे जो मैट्रिक्स है वो upper trangular matrix है।